अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे YouTube channel में वापस से स्वागत है। अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हो या अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी लाल सब्सक्राइब का बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। बेल आइकन को क्लिक करने से मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँगा आपको फ़ोन पे नोटिफिकेशन आ जाएगा। बिना वीडियो को लाइक करे बंद ना करें। और मेरी पेड सर्विस के लिए मेरा व्हाट्सएप नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। गोल्ड सोलह सौ तैंतालीस डॉलर के आसपास चल रहा है। कल एक सरप्राइज रेट कट आया फेड की तरफ से, वो भी पचास बी पी एस का, मतलब आधा परसेंट का रेट कट आया। यूजुअली अभी आपने देखा होगा तो दो तीन साल से फेड जो रेट कट या हाइक कर रहा था वो पच्चीस बी पी एस यानी zero point two five percent कर रहा था। बट कल जो रेट कट हुआ है वो आधा परसेंट का रेट कट हुआ है, जिसकी वजह से मार्केट में एक ज़बरदस्त बूस्ट आया गोल्ड में। यह है वो कैंडल सोलह सौ छः से सोलह सौ तकरीबन पैंतालीस तक चला गया था। एक ज़बरदस्त बूस्ट आया एक घंटे के अंदर ही। मार्केट सस्टेन भी कर रहा है उसी लेवल्स पे। चलिए आज का सपोर्ट और रेजिस्टेंस देख लेते हैं। आज का गोल्ड का सपोर्ट है सोलह सौ बीस डॉलर। जी हाँ, बहुत नीचे सपोर्ट है because market का रेंज बहुत बड़ा है। गोल्ड का रेजिस्टेंस है सोलह सौ इकसठ डॉलर। सोलह सौ इकसठ के ऊपर जाता है और सस्टेन करता है तो सोलह सौ अस्सी और सोलह सौ नब्बे जा सकता है। सोलह सौ बीस के नीचे सस्टेन करता है तो सोलह सौ और पंद्रह सौ नब्बे वापस से जा सकता है। फिलहाल गोल्ड का ट्रेंड जो है वो पॉजिटिव है, अवॉइड कीजिएगा सेलिंग करना। डिप्स में बाइंग कर सकते हैं बट स्टॉप लॉस जो लगेगा वो सोलह सौ बीस से नीचे का लगेगा। चलिए सिल्वर देखते हैं। यह है सिल्वर का चार्ट, सत्रह अट्ठाईस चल रहा है। कल इसमें भी तेज़ी आई। इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस देख लेते हैं। सिल्वर का सपोर्ट है सोलह अट्ठानवे का, सिल्वर का रेजिस्टेंस है सत्रह साठ का। सत्रह साठ से ऊपर निकलता है और सस्टेन करता है तो सत्रह नब्बे और अट्ठारह तीस तक जा सकता है। सोलह अट्ठानवे के नीचे निकलता है और सस्टेन करता है तो सोलह सत्तर और सोलह पचास तक वापस जा सकता है। फिलहाल सिल्वर का ट्रेंड भी पॉजिटिव है तो अवॉइड कीजिएगा सेलिंग करना। डिप्स में आप बाइंग करेंगे सोलह अट्ठानवे का स्टॉप लॉस का तो वो ज़्यादा बेहतर ट्रेड रहेगा। हाउएवर अगर सोलह अट्ठानवे निकलता है और सस्टेन करता है मार्केट तो बिल्कुल भी बाइंग होल्ड ना करें। चलिए क्रूड ऑयल देखते हैं। यह क्रूड ऑयल का चार्ट पॉजिटिव जोन में जाने की कोशिश कर रहा है। अभी भी डेढ़ परसेंट के आसपास ऊपर है, बट अभी भी एक इसका जो रेजिस्टेंस है वो काफ़ी ऊपर है। चलिए आज के लेवल देख लेते हैं। क्रूड ऑयल का रेजिस्टेंस है फोर्टी नाइन ट्वेंटी का, crude oil का सपोर्ट है आज का फोर्टी सिक्स सेवेंटी का। फोर्टी सिक्स सेवेंटी के नीचे निकलता है तो मार्केट और वीक हो जाएगा, फोर्टी फाइव डॉलर तक जा सकता है। फोर्टी नाइन ट्वेंटी यानी उनचास बीस के ऊपर निकलता है तो क्रूड ऑयल पचास डॉलर और इक्यावन बावन डॉलर भी जा सकता है। फिलहाल क्रूड ऑयल का ट्रेंड वीक है, अवॉइड कीजिएगा बाइंग करना जब तक रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करता है। चलिए अब एम सी एक्स के लेवल देख लेते हैं। सबसे पहले क्रूड ऑयल को ही देखते हैं। क्रूड ऑयल का रेजिस्टेंस है आज का छत्तीस सौ साठ, क्रूड ऑयल का सपोर्ट है आज का चौंतीस सौ तीस। गोल्ड का सपोर्ट है आज का, गोल्ड तैंतालीस हज़ार सात सौ हो गया। गोल्ड का आज का सपोर्ट है तैंतालीस हज़ार तीन सौ। गोल्ड का रेजिस्टेंस है आज का चवालीस हज़ार सौ। गोल्ड इतना इसलिए भाग रहा है because रोज़ के रोज़ जो है वो U S D I N R पचास पैसा साठ पैसा ऊपर बंद होता है, तो भले ही कॉमेक्स में नीचे भी आ जाए बट इसमें गोल्ड नीचे नहीं आ रहा है because तकरीबन आज है वेडनेसडे, तीन दिन में जो गोल्ड है वो तकरीबन वो U S D I N R जो है वो इकहत्तर सत्तर से तिहत्तर सत्तर आ गया। बहुत ज़्यादा फर्क हो, होता है जब दो रुपये बढ़ता है मार्केट U S D I N R में। M C X silver, silver का सपोर्ट है आज का छियालीस हज़ार सौ, सिल्वर का रेजिस्टेंस है आज का सैंतालीस हज़ार दो सौ बीस। निफ्टी चल रही है ग्यारह हज़ार दो सौ पचास साठ, निफ्टी का सपोर्ट है ग्यारह हज़ार एक सौ अस्सी, निफ्टी का रेजिस्टेंस है आज का ग्यारह हज़ार तीन सौ तीस। अभी मार्केट को डिस्क्राइब करने के लिए मेरे पास एक ही वर्ड है and that is chaos. Market बहुत केओस के मूड में है। एक तो कोरोना वायरस की वजह से मार्केट में बहुत केओस आ रखा है, ऊपर से इकोनॉमीज पर इतना असर पड़ रहा है और अब अब सेंट्रल बैंक ने भी मार्केट में इंटरवेंशन शुरू कर दिया है, तो बहुत ज़्यादा केओस और बढ़ सकता है मार्केट में। तो अगर आप अपना अकाउंट बचाना चाहते हैं तो बहुत ही स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करें। अगर आपके स्टॉप लॉस भी हिट होते हैं तो एटलीस्ट आप बच जाएंगे। अगर आप बिना स्टॉप लॉस के पोजीशन होल्ड करते हैं तो बहुत ज़्यादा मुसीबत में फंस सकते हैं। ये केओस मुझे दो हज़ार आठ की याद दिला रहा है जब रिसेशन शुरू हुआ था। Let's hope recession ना हो, बट केओस वैसा ही है जैसा रिसेशन में था। इनफैक्ट उससे भी ज़्यादा केओस है because of corona virus. Corona virus जो है वो अनचार्टेड टेरिटरी है। मॉडर्न मतलब जब से इंटरनेट की दुनिया शुरू हुई है, हमने ट्रेडिंग नए लोगों ने शुरू की है, इंटरनेट वालों ने, तब से ऐसा कोई मार्केट में प्रॉब्लम नहीं आया है। तो फॉर अस जो अभी नए नई ट्रेडिंग मतलब बीस पच्चीस साल से जिन्होंने इंटरनेट ऑनलाइन ट्रेडिंग शुरू करी है उनके लिए तो ये नया ही है। लास्ट जो एक पैंडेमिक हुआ था वो नाइनटीन एटीन में हुआ था, तो I am sure जो भी अगर साठ सत्तर साल का भी कोई ये मेरा सब्सक्राइबर वीडियो देख रहा है उसके लिए भी ये नया ही है। Let's hope कि ये वायरस ज़्यादा ना बढ़े और केओस कम हो जाए मार्केट में। चलिए अब कल वापस अपडेट दूंगा, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।